हेलो दोस्तों, आज एक मोटिवेशनल शॉर्ट हिंदी स्टोरी लेकर आया हूँ। यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। एक मेढकों की टोली जंगल के रास्ते जा रही थी। अचानक दो मेढक एक गहरे गड्ढे में गिर गए। जब दूसरे मेढकों ने देखा कि गड्ढा बहुत ही गहरा है तो ऊपर खड़े सभी मेढक चिल्लाने लगे, तुम दोनों इस गड्ढे से निकल नहीं सकते, गड्ढा बहुत ही गहरा है, तुम दोनों इसमें से निकलने की उम्मीद छोड़ दो। उन दोनों मेढक ने शायद ऊपर खड़े मेढकों की बात नहीं सुनी और गड्ढे से निकलने के लिए लगातार वे उछलते रहे। बाहर खड़े मेढक लगातार कहते रहे, तुम दोनों बेकार में मेहनत कर रहे हो, तुम्हें हार मान लेनी चाहिए, तुम दोनों को हार मान लेनी ही चाहिए, तुम नहीं निकल सकते। गड्ढे में गिरे मेढक में से एक मेढक ने ऊपर खड़े मेढकों की बात सुन ली और उछलना छोड़ दिया। वो निराश होकर एक कोने में बैठ गया। दूसरे मेढक ने प्रयास जारी रखा। वो उछलता रहा जितना वो उछल सकता था। बाहर खड़े मेढक लगातार कह रहे थे कि तुम हार मान लो, पर वो मेढक शायद उनकी बात नहीं सुन पा रहा था और उछलता रहा और काफ़ी कोशिशों के बाद वो बाहर आ गया। दूसरे मेढकों ने कहा, क्या तुमने हमारी बात नहीं सुनी? उस मेढक ने इशारा करके बताया कि वो उसकी बात नहीं सुन सकता क्योंकि वो बहरा है, सुन नहीं सकता, इसलिए वो किसी भी बात को सुन नहीं पाया। वो तो यह सोच रहा था कि सभी उसका उत्साह बढ़ा रहे हैं। तो दोस्तों, इस कहानी से आपको क्या सीख मिली? जब भी हम बोलते हैं उनका प्रवाह प्रभाव लोगों पर पड़ता है, इसलिए हमेशा सकारात्मक सोचें। लोग चाहे जो भी कहे, आप अपने आप पर पूरा विश्वास रखें और सकारात्मक सोचें। कड़ी मेहनत, अपने ऊपर विश्वास और सकारात्मक सोच ही हमें सफलता मिलती है। तो दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए और वीडियो के लिंक अपने दोस्तों तक भी शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद। और इस प्रकार के motivational video के के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। Thank you दोस्तों।